Hello student, कैसे आप सभी। तो हम लोग देखने वाले तीन मार्क्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो देखने वाले हैं। उसका पूरा लिस्ट मैं यहाँ पे जाहिर कर रहा हूँ और उतना क्वेश्चन करके जाओगे तो आराम से तीन मार्क्स वाले सारे क्वेश्चन आप एग्जाम में कर लोगे, ठीक है। तो दो मार्क्स वाले क्वेश्चन मैंने वीडियो बना दिया है, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो जाइए प्लेलिस्ट में मिलेगा वीडियो या फिर डिस्क्रिप्शन में वीडियो को चेक करिए। ओके, तीन मार्क्स के लिए आपको बहुत से क्वेश्चन करना है। टू मार्क्स के लिए अगर करना चाहते हो तो Navneet का प्रैक्टिस सेट भी कर लेना, वहाँ से अच्छा हो जाएगा। तो Navneet के प्रैक्टिस सेट अगर आप वीडियो नहीं देखे वो भी देखो, वो एग्जाम में बहुत आपके लिए लाभदायक रहेगा। तो चलो बच्चों देख लेते हैं तीन मार्क्स के लिए जो क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आप यहाँ से स्टार्ट करोगे, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम जो है बीपीटी, ये तीन मार्क्स के लिए आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से स्टार्ट करोगे, पहला काम इसको करना है। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग कुछ वीडियोस और देख लेते हैं, कुछ क्वेश्चन और देख लेते हैं। वन पॉइंट टू में आ जाते हैं। वन पॉइंट टू के अंदर आपको सीधा आखिर में आ जाना है। आखिर के जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन और क्वेश्चन नंबर इलेवन, ये तीन तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। ये एक्टिविटीज बेस्ड के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है। चलो आगे क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, एक्सरसाइज नंबर वन पॉइंट थ्री। तो एक्सरसाइज नंबर वन पॉइंट थ्री के अंदर अगर आप देखोगे क्वेश्चन नंबर जो है आपका थ्री, थ्री तीन मार्क्स के लिए, चौथा भी तीन मार्क्स के लिए, ये आपका तीन तीन मार्क्स के लिए। फिर उसके बाद आप पांचवा तीन मार्क्स के लिए, छठा तीन मार्क्स के लिए, सातवां थ्री मार्क्स के लिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तीन तीन मार्क्स के लिए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, theorem of areas of similar triangle, ये तीन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है। एक बार इस ये क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर फोर में दे दिया था, चार मार्क्स के लिए दे दिया था, तो तीन और चार मार्क्स दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग एक्सरसाइज नंबर वन पॉइंट फोर आ जाते हैं। ये देखो ये सातवां क्वेश्चन एक्टिविटी बेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये क्वेश्चन आपको करके जाना है तीन मार्क्स के लिए। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग कुछ क्वेश्चन और देख लेते हैं। आ, आप यहाँ से एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन में से देख सकते हो, प्रॉब्लम सेट के अंदर क्वेश्चन नंबर बारह एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीन मार्क्स के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन भी एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है, तीन मार्क्स के लिए, ये भी कर लो आप। पाइथागोरस थ्योरम के अंदर चले जाओ आप, तो पहला ये थ्योरम है, तो theorem of right angle triangle, ये तीन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ये थ्योरम एग्जाम में पूछ चुका है एक बार, तो ये आपको कर लेना है। फिर आगे बढ़ते हैं, हम्म, ये क्वेश्चन देखो, ये मैं बता दिया कौन सा है, similarity of right angle triangle, ये नहीं सिमिलरिटी ऑफ नहीं, सॉरी, ये पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम आपको करना है, तीन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग टू पॉइंट वन में आ जाते हैं। टू पॉइंट वन के अंदर आप देखोगे कौन सा क्वेश्चन करना है थ्री मार्क्स के लिए, nine question, question number nine three marks के लिए और क्वेश्चन नंबर टेन भी ये थ्री मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ आ जाते हैं टू पॉइंट टू, टू पॉइंट टू के अंदर आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट अगर बोलूँ तो पांचवा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दूसरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फोर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बोले तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसी पैटर्न पे कुछ क्वेश्चन इसके प्रॉब्लम सेट में देखोगे, क्वेश्चन नंबर आठ चार मार्क्स के लिए, तीन और चार के लिए याद रखो। क्वेश्चन नंबर ग्यारह भी तीन और चार मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह ये फिगर वाला देखो, ये प्रूफ करना आपको। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर तेरह ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सत्रह अठारह दोनों करना साथ में, ठीक है। और यहाँ पर कुछ और क्वेश्चन बचे नहीं, बस इतना क्वेश्चन आपको कर लेना। चलो आगे बढ़ते सर्कल, सर्कल के अंदर हम लोग देखेंगे तो सबसे पहले आपको थ्योरम जो है टेंजेंट सेगमेंट थ्योरम ये करना है, तीन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम लोग देखते हैं एक्सरसाइज के अंदर थ्री पॉइंट वन के अंदर, थ्री पॉइंट वन के अंदर क्वेश्चन नंबर थ्री कर लेना आपको, और बस आगे बढ़ते हैं हम लोग थ्री पॉइंट टू क्वेश्चन नंबर फोर जो है ये क्वेश्चन नंबर फाइव जो है थ्री मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और थ्री पॉइंट थ्री के अंदर ये तो टू मार्क्स के लिए था, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पॉइंट फोर में आ जाते हैं। तो इसमें सबसे पहले आपको साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल थ्योरम करना है, ये इंपॉर्टेंट है तीन मार्क्स के लिए, तो ये पहले थ्योरम कर लेना पहली फुर्सत में, इसको छोड़ना उड़ना नहीं है भाई, है ना, और रट्टा नहीं मारना, पूरा अच्छे से करना, बगैर देखे करना आएगा। हो सकता है एक्टिविटी, एक्टिविटी बेस पूछे, अगर एक्टिविटी बेस नहीं पूछेगा तो फिर फंस जाओगे अगर रट्टा मारोगे तो, ठीक है। तो उसको अच्छे से कर लेना है। फिर आगे इसकी वीडियो भी मैंने बता दिया है, एक थ्योरम का पूरा का पूरा वीडियो एक साथ लगा दूंगा मैं। आगे देखते हैं two points line segment three point four, three point four का पहला क्वेश्चन तीन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है, दूसरा क्वेश्चन तीन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये क्वेश्चन नंबर सिक्स भी ले लो एक तरह से। चलो आगे बढ़ते हैं, थ्री पॉइंट फाइव के अंदर आखिरी क्वेश्चन जो है थ्री मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ये पांचवा कर लेना, ओके। आगे बढ़ते हैं हम लोग कंस्ट्रक्शन पे। कंस्ट्रक्शन के लिए आपको क्या करना है, पहला एक्सरसाइज तो कंप्लीट करना, फोर पॉइंट वन कंप्लीट करना, इसमें से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछेगा तो तीन मार्क्स के लिए कंपलसरी है। फिर आगे बढ़ते हैं, इसके अंदर जो सेकंड एक्सरसाइज है इसके आखिरी के चार क्वेश्चन जो है वो कर लो, वो कभी-कभी तीन मार्क्स के लिए पूछता है। ज्योमेट्रिक, इसके बाद कोऑर्डिनेट Geometry के अंदर आप आ जाओ, जहाँ पे कोलिनियर पूछा है तो कोलिनियर वाले क्वेश्चन जो आएंगे वो सारे के सारे चांसेस है कि तीन मार्क्स के लिए पूछेंगे। और जहाँ भी एंगल का नाम आता है, पैरेललोग्राम का नाम आता है, है ना, पैरेललोग्राम या एंगल का नाम, सॉरी एंगल बोल रहा हूँ, ट्रायंगल का नाम आता है, तो आप समझ जाओ प्रूफ करने वाला आता है, तो सारे के सारे जो रहेंगे आपको तीन तीन मार्क्स के क्वेश्चन है, ठीक है। इस तरीके से याद रखोगे, वो सारे किसके रहेंगे, तीन मार्क्स के लिए। कैसे याद रखोगे, पैरेललोग्राम बोल रहा है, ट्राइंगल बोल रहा है या शो that बोल रहा है, तो सारे क्वेश्चन किसके लिए, तीन मार्क्स के लिए, ठीक है। देखो फाइव पॉइंट थ्री के अंदर ये क्वेश्चन जो आखिरी के दस ग्यारह बारह, ये तीनों क्वेश्चन जो है, ये तीनों क्वेश्चन कितना है, यहाँ से ले लो नौ दस ग्यारह बारह, ये तीनों क्वेश्चन जो आपके तीन तीन मार्क्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसमें से अक्सर क्वेश्चन पूछता है और बाहर के भी क्वेश्चन पूछता है इसी के ऊपर बनाकर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, सीधा आप मेंसुरेशन पे आ जाओ इसके बाद, ठीक है, है ना, कोलिनियर इसमें भी है। अब सीधा मेंसुरेशन पे आ जाओ। मेंसुरेशन के अंदर मैं बताया हूँ, सॉरी ट्रिग्नोमेट्री है, ट्रिग्नोमेट्री के अंदर आखिरी के प्रूफ वाले जो क्वेश्चन है, प्रूफ वाले क्वेश्चन के अंदर बच्चों जो आखिरी के क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर आप ले लो, हम्म, नौ से ले लो, नौ से लेकर बारह तक ये तीन तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन है, ठीक है। फिर सिक्स पॉइंट वन के बाद six point two, six point two सारे के सारे क्वेश्चन तीन तीन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन इसमें से पूछेगा पूछेगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर हम लोग आ जाते हैं मेंसुरेशन पे, तो मेंसुरेशन के अंदर याद रखिए जो फिगर वाले हैं वो सारे के सारे तीन तीन मार्क्स के लिए, जो बिगर फिगर वाले है ना, और फिगर वाले जो बिगर फिगर वाले उसके अंदर याद रखिए अगर दो फार्मूला लग रहा है, यानी कभी आपको वॉल्यूम भी मालूम करने बोल रहा है, साथ ही साथ आपको सरफेस एरिया कुछ एरिया मालूम करने बोल रहा है, अगर दो फार्मूला लगता है तो वो तीन मार्क्स के क्वेश्चन है, ठीक है। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।